पाकिस्तान से आए रेगिस्तानी टिड्डियों के बड़े झुंड भारत में फसलों को नष्ट कर रहे हैं। ऐसा माना जा रहा है कि बीते तीन दशकों में टिड्डियों का ये अब तक का सबसे बड़ा हमला है। हालाँकि कीटनाशक का छिड़काव करके उन्हें भगाने की कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि tiddi kahan से आती हैं और कितना खाती हैं, कितनी तेज उड़ती हैं और कहां रहती हैं? इस वीडियो में हम आपको टिड्डियों के बारे में सब कुछ बताएँगे। साल 2020 में टिड्डियों का झुंड पहली बार 11 अप्रैल को भारत पाकिस्तान सीमा पर देखा गया था। टिड्डी का वैज्ञानिक नाम सिलीफेरा होता है। यह अंटार्कटिका को छोड़कर सभी महाद्वीपों पर पाए जाते हैं। दुनिया भर में टिड्डियों की तकरीबन 11,000 प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से 10 प्रमुख प्रजातियां पाई जाती हैं। रेगिस्तानी टिड्डी, बॉम्बे टिड्डी, प्रवासी टिड्डी, इटालियन टिड्डी, मोरक्को टिड्डी, लाल टिड्डी, भूरी टिड्डी, दक्षिणी अमेरिकन टिड्डी, ऑस्ट्रेलियन टिड्डी और वृक्ष टिड्डी। भारत में केवल चार प्रजातियां रेगिस्तानी टिड्डी, प्रवासी टिड्डी, बॉम्बे टिड्डी और वृक्ष टिड्डी पाई जाती हैं। टिड्डी का जीवन काल सिर्फ 10 हफ्तों से लेकर 4 महीने तक ही होता है। सामान्य रूप से भारत में रेगिस्तानी टिड्डियों के दल तबाही के कारण होते हैं। भारत में आमतौर पर टिड्डी दल जुलाई से अक्टूबर के बीच दिखते हैं। टिड्डी एक दिन में 100 से 150 किलोमीटर तक उड़ सकती है, लेकिन उनकी दिशा और गति तय नहीं होती। हवा का रुख जिस ओर होता है उसी तरफ निकल जाते हैं ये टिड्डी। यह हिंद महासागर को पार करने के लिए 300 किलोमीटर की दूरी भी पार कर जाते हैं। टिड्डी किसी प्रकार का घोंसला या अपना घर नहीं बनाते, बल्कि ये भोजन की तलाश में प्रवासी की तरह स्रोतों को खोजते हुए पलायन करते रहते हैं। टिड्डी शाकाहारी होने के कारण प्राकृतिक और उगाई हुई वनस्पति खाते हैं, जिसमें उनके पसंदीदा खाद्य पदार्थ घास, मक्का, गेहूं, जौ आदि हैं। टिड्डी की लंबाई 2 इंच से 5 इंच के बीच होती है। मादा टिड्डी अधिकांशतया नर टिड्डी से बड़ी होती है। टिड्डी के सुनने के अंग सिर पर ना होकर पेट पर पाए जाते हैं। टिड्डियां छोटे सींगों वाले प्रवासी कीट होते हैं। इसके 2 एंटीना, 6 पैर और 2 जोड़े पंख होते हैं। टिड्डी एक बार में करीब 25 सेंटीमीटर ऊंचा और लगभग 1 मीटर लंबा कूद सकती है, जबकि इसके उड़ने की रफ्तार करीब 13 किलोमीटर प्रति घंटा है। टिड्डी सुबह 7 से 5 बजे तक सफर करती है। इस दौरान रुकते भी नहीं और जहां ये रुकते हैं वहां अंडे देते हैं। टिड्डी अंडा देने की अवधि में टिड्डी दल एक स्थान पर 3 से 4 दिन तक रुक जाता है। टिड्डियों का एक छोटा दल एक दिन में 10 हाथी और 25 ऊंट या 2500 आदमियों के बराबर खाना खा सकता है। अफ्रीकी, मध्य और दक्षिण अमेरिकी देशों में टिड्डी को आमतौर पर खाया जाता है। टिड्डी प्रोटीन का बहुत अच्छा स्रोत है। 2470 से 2220 ईसा पूर्व की अवधि में कब्रों पर टिड्डों की नक्काशी की जाती थी। साल 2003 में मॉरिटाना, माली, नाइजर और सूडान में टिड्डी का पहला प्रकोप हुआ था। इथोपिया और सोमालिया जैसे देशों यानी हॉर्न ऑफ अफ्रीका में पिछले 25 सालों में टिड्डी दलों का सबसे भयानक हमला अभी भी जारी है। टिड्डी चेतावनी संगठन की स्थापना 1946 में की गई थी।
जयपुर में लगभग 28 साल बाद मई 2020 में टिड्डी दल ने दस्तक दी। इससे पहले उन्नीस सौ तिरानवे में टिड्डियों ने जयपुर में फसलों को चट कर दिया था। साल 1926 से 1931 के बीच टिड्डियों के हमले से लगभग 10 करोड़ का नुकसान हुआ, जो 100 साल के दौरान सबसे अधिक है। ऐसे ही रोचक खबरों को देखने के लिए सब्सक्राइब करें the news views.